नमस्ते जी, यह वीडियो क्लास टेंथ के लिए होने वाला है और इसमें हम लोग एक्सरसाइज जो अपना है एक दशमलव एक उसका क्वेश्चन नंबर तीन, चार और पाँच डिस्कस करेंगे और इसी के साथ आज जो है एक्सरसाइज एक दशमलव एक खत्म हो जाएगा N C E R T book से, ठीक है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी हम और सवाल आपको करवाएंगे जब मेरा पूरा चैप्टर एक जो है एक दशमलव चार तक खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम आपको करवाएंगे, ठीक है। फिलहाल जो है इस क्वेश्चन पे हम लोग फोकस करते हैं कि भाई एक परेड होना है, <coughs> उसमें छह सौ सोलह सदस्य जो है सेना का है, ठीक है। एक सेना है जिसमें छह सौ सोलह सदस्य है और एक आर्मी, <coughs> यही सेना आर्मी तो खैर एक ही हो गया, और बत्तीस सदस्य का एक आर्मी बैंड है, ठीक है। तो आर्मी बैंड के पीछे जो है मार्च करेगा ये आर्मी वाला जो सदस्य ये, ठीक है। दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभ में मार्च करना है। उस स्तंभों की अधिकतम संख्या, ठीक है, क्या है जिसमें वो मार्च कर सकते हैं, ठीक है। पहले सवाल समझ लीजिए, ठीक है। आंसर तो हम लोग <clears throat> निकाल ही लेंगे, ठीक है, क्योंकि बचपन से हम लोग करते ही क्या है। अगर हम सवाल बना लिए, आंसर मिल गया बुक से, क्योंकि बुक में तो मैथ में आंसर दिया ही रहता है, यानी हम सवाल सीख गए सर। अगर आंसर नहीं मिल पाया तो सवाल नहीं सीखे हैं सर। हालांकि हम बार-बार कहते हैं बच्चा को कि गणित में आंसर मिलाना ही गणित बनाना या गणित सीखना नहीं होता है। खैर ठीक है, अभी ज़्यादा हवा प्यार हम नहीं देंगे, आप लोग के लिए अभी नया है हम यूट्यूब की दुनिया में। खैर देखो, एक सबसे पहले बात को समझिए कि दो समूह है, ठीक है। क्या है? दो समूह है। एक समूह में छह सौ सोलह लोग हैं और ये छह सौ सोलह लोग क्या है? आर्मी है। और बत्तीस दूसरा समूह, यानी बत्तीस लोग दूसरा समूह का है, ग्रुप का है, जो आर्मी बैंड है। कितना स्तंभ, एक चीज और बोल दिया है कि समान संख्या होना चाहिए, समान संख्या वाले स्तंभ रहेगा और अधिकतम संख्या कितना होगा, ठीक है। एक तो आप समझ सकते हैं कि जब भी समान संख्या, एक टर्म ये है और अधिकतम दिख जाएगा सवाल में, हम एच सी एफ ज्ञात कर लेंगे। हालांकि हम कुछ एग्जाम्पल आपको ऐसा भी आगे चल के देंगे, सवाल करवाएंगे जिसमें अधिकतम लिखा रहेगा लेकिन हमें एल सी एम ज्ञात करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो हम डिटेल में समझाएंगे एच सी एफ एल सी एम का वर्ड प्रॉब्लम जब भी आता है। तो फिलहाल जब भी वर्ड प्रॉब्लम आएगा, ठीक है, समान संख्या दिखे, अधिकतम दिखे, हम एच सी एफ ज्ञात कर सकते हैं। इस सवाल के लिए इनफ है, एच सी एफ निकाल दीजिए, काम आपका हो जाएगा बत्तीस और छह सौ सोलह का। लेकिन थोड़ा सा सवाल को समझने का हम प्रयास करते हैं। कहा जा रहा है कि दो ग्रुप है, ठीक है, यानी टोटल कितना आदमी है, अगर आदमी जोड़िएगा तो टोटल देखिए छह सौ सोलह और बत्तीस जोड़ ही लेते हैं, छह सौ सोलह और बत्तीस यानी टोटल छह सौ अड़तालीस व्यक्ति है जो दो समूह में बटा हुआ है, एक में छह सौ सोलह लोग हैं और एक में बत्तीस लोग हैं। अब इससे हम क्या करेंगे, एक मार्च करवाने वाले हैं, ठीक है। होता है ना परेड वगैरह पच-, छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त में स्कूल में भी होता है। तो स्तंभ मतलब क्या होता है गणित में, ऐसा कोई लाइन लगेगा, तो हम ऐसा ऐसा कितना लाइन लगाने वाले हैं, कितना स्तंभ रहेगा, ज्यादा से ज्यादा स्तंभों की अधिकतम संख्या कितना होगा अगर हर स्तंभ में यानी हर लाइन में जो है लोग बराबर होंगे, दोनों ग्रुप से लोग बराबर होंगे। बात को समझिए, यानी कि 616 लोग हैं और ये ये 32 लोग हैं और 616 लोग हैं, तो कितना कितना हम एक लाइन में रखेंगे, बराबर होना चाहिए। कुछ इसका रहेगा, जैसे ये पहला लाइन है हमारा मान के चलिए, तो इसमें कुछ 32 में से कुछ लोग रहेगा, बैंड वाला कुछ लोग रहेगा और कुछ आर्मी वाला लोग रहेगा। तो एक लाइन में कितना आदमी रखना है, एक लाइन में कितना आदमी रहेगा, 616 का कुछ रहना है और कुछ 32 का रहना है, और जितना एक लाइन में आप रखिएगा वही सब लाइन में रहेगा, बराबर बराबर आपको रखना है। बात को समझिए हम जो कहना चाह रहे हैं, ठीक है। टोटल फिर से समझिए, टोटल 648 लोग हैं जो दो ग्रुप में बटा हुआ है, 616 और 32 का। इस दोनों से मिलाकर हमें एक लाइन तैयार करना है और जो लाइन में आप रख दिए, एक लाइन में जितना आदमी आप रख दिए वही लाइन में, हर लाइन में उतने आदमी रखना है आपको। तो आपसे सवाल पूछा जा रहा है कि भाई कितना लाइन आप लगाइएगा इतना लोग से, अगर बराबर बराबर व्यक्ति को रखिएगा तो, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका एचसीएफ ज्ञात कर देंगे। पहले हम सवाल समझाने का प्रयास किए, एचसीएफ ही क्यों ज्ञात कर रहे हैं, क्योंकि अधिकतम संख्या यहाँ है और समान संख्या, ये दो की टर्म है जिसके सहारे हम एचसीएफ निकालने की ओर बढ़ेंगे। तो 32 और 616 का हम एचसीएफ निकालेंगे। ये रफ कर लेते हैं, यूक्लिड से ही निकालना है, तो ये मेरा एक तरह से रफ वर्क हो गया। तो कितना मर्त में लग जाएगा, देखो 32 को दो मर्त में लगाइएगा तो चौंसठ होने वाला है, इसलिए एक मर्त में लगा दीजिए 32। ये 9, 5 में 3 जाएगा 2 और 6। अब कितना मर्त में लग जाएगा जी, 32 को 9 से चेक कर लीजिए, 18 1 27 1 28, यानी सीधा 9 मर्त में ही लगा दीजिए, ठीक है। ये तो एच सी एफ है, आपको आना चाहिए, थोड़ा बहुत हम पिछला वीडियो में हिंट कर दिए थे। तो यहाँ 288 लिख दीजिए, ये 8 हो गया, ये गया और ये गया, हाँ कि ना, हाँ कि ना, ठीक है। और अब यहाँ 32 आ जाएगा, जो कि अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं तो चार बार में कट जाएगा। ये तो मेरा रफ वर्क होता है, नंबर आपको इस पे मिलेगा। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का आप लिखिएगा ए बराबर B Q plus R, A बराबर बी क्यू प्लस आर. जहाँ पहला भाग अगर आप देखिएगा, जहाँ पहला भाग देखिएगा तो ये भाई साहब यहाँ तक हुआ है पहला भाग, तो क्या लिखा आएगा 616 बराबर है ना, 616 बराबर 32 गुने उन्नीस प्लस आठ। ध्यान से देखिए, ये हम आपको पिछला वीडियो में सिखा चुके हैं। फिर हम क्या लिखेंगे, दूसरा भाग यहाँ से यहाँ तक हुआ है तो इसको लिखेंगे बत्तीस बराबर आठ गुने चार प्लस ज़ीरो। चूंकि आर बराबर, चूंकि आर बराबर ज़ीरो आ गया, इसलिए हम क्या बोलेंगे, जो एच सी एफ है 616 और 32 का, वो क्या हो गया, अंतिम जो बी होता है भाग में, यानी आठ हो गया। यानी हम टोटल आठ लाइन बनाने वाले हैं, टोटल आठ लाइन हम बनाने वाले हैं, जिसमें क्या होगा, बराबर बराबर लोग क्या होगा, इकट्ठा रहेगा। ठीक है, ये आपको समझ में आया। एच सी एफ निकाल दिए, आठ आया एच सी एफ, यानी आठ लाइन बनने वाला है। बात को समझिएगा। टोटल कितना लोग था, 616 और 32, जो कि जुटकर आया था 648। इसको अगर हम आठ से भाग दे दे, देखिए ध्यान से, देखिए ध्यान से, सही है क्या, सही है क्या, यानी कि इक्यासी लोग टोटल हो गया। इक्यासी लोग टोटल एक लाइन में रहने वाला है। आठ लाइन तो बनेगा, लेकिन एक लाइन में कितना लोग रहेगा, एक लाइन में, एक लाइन में, बात को समझिएगा, आठ लाइन बना देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। एक लाइन में टोटल कितना आदमी रह रहा है, समझिएगा, इक्यासी आदमी रह रहा है, इक्यासी इक्यासी सब में रहेगा। ठीक है, देखो बराबर भी हो गया और टोटल 648 आदमी सेट हो गया। और दोनों ग्रुप का, याद करो ये दोनों ग्रुप का 648 है, तो दोनों ग्रुप का इक्यासी इक्यासी आदमी रहने वाला है, पहला बात। दूसरा बात कि चूंकि ये दो समूह में था, 616 और 32 का समूह था, तो कितना कितना लोग रहने वाला है दोनों ग्रुप का, तो खुद सोच लिए टोटल 32 आदमी है और इसके पीछे आर्मी करेगा ना, ये बैंड वाला है तो इसके पीछे आर्मी रहेगा। तो आप समझ लीजिए कि एक लाइन में इक्यासी तो है, एक लाइन में इक्यासी आदमी तो है, लेकिन ये 32 में से चार आदमी रहेगा इसमें और 77 आदमी रहेगा इसका। बात को समझिए, और सब में ऐसी रहेगा बराबर बराबर बराबर। तो अधिकतम आठ स्तंभ हम बना सकते हैं। अधिकतम संख्या पूछ रहा था ना स्तंभों की, तो अधिकतम आठ स्तंभ बनेगा जिसमें आप, और वो बोला समान संख्या होना चाहिए, तो ये तो एक्स्ट्रा, ये सवाल का पार्ट नहीं, ये हम समझाने के लिए आपको बताया। ठीक है, आंसर तो आठ आ गया, आंसर आप मिला लिए होंगे और खुश हो गए होंगे। ये अगर समझ में आया तो अच्छी बात है, नहीं तो आप हमको कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि हम आपको फिर से इसको समझा दें। खैर अगला सवाल देख लेते हैं जी। इस सवाल को अगर देखिएगा तो कहा जा रहा है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके हमें ये दर्शाना है कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक का जो वर्ग होगा, ठीक है, किसी पूर्णांक m के लिए, m का मतलब क्या है यहाँ, m कुछ भी हो सकता है, m एक हो सकता है, m दो हो सकता है, m तीन हो सकता है, m चार, कोई भी पूर्णांक m के लिए तीन एम, तीन एम प्लस एक के रूप का होता है। ध्यान समझिए क्या कहा जा रहा है सवाल में कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक जो है तीन एम या तीन एम प्लस एक के रूप का होगा अगर उसका हम वर्ग कर देंगे तो। अच्छा, धनात्मक पूर्णांक क्या है, एग्जाम्पल के लिए समझिए। धनात्मक पूर्णांक मतलब क्या, अठारह धनात्मक पूर्णांक है, अठारह छोड़िए, अठारह में कहिएगा कि आदमी ठग लिया, चलो छोड़ो।
क्या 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 चौदह है? है जी, चौदह धनात्मक पूर्णांक। इसका अगर हम वर्ग कर दें, इसका अगर हम वर्ग कर दें तो वो क्या हो जाएगा? एक सौ छियानवे हो जाएगा। अब इस एक सौ छियानवे को क्या हम तीन एम के रूप में लिख सकते हैं? अगर तीन एम के रूप में नहीं लिखाएगा तो तीन एम प्लस एक के रूप में लिखाएगा। तो हम क्या करेंगे, तीन से इसको भाग कर देंगे समझने के लिए। छह मर्त में अठारह, सोलह, तीन पचा पंद्रह। ध्यान से देखिए तो एक सौ छियानवे को हम क्या लिख सकते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके। एक सौ छियानवे मतलब ए बराबर हम क्या लिख सकते हैं, पैंसठ गुने तीन या एक सेकेंड, एक सेकेंड, क्या हम लिख सकते हैं तीन गुने पैंसठ प्लस एक। यही तो वो कहना चाह रहा था कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग अगर हम करते हैं, धनात्मक पूर्णांक हम यहाँ पे लिए थे चौदह, उसका वर्ग किए आया एक सौ छियानवे। तो धनात्मक पूर्णांक का जो वर्ग होगा वो या तो तीन एम के रूप का होगा या तीन एम प्लस एक के रूप का होगा। भाई दर्शाने के लिए कह रहा है ना, कहा गया दर्शाने के लिए कह रहा है ना, तो दर्शाने का मतलब क्या हुआ कि वो चीज तो सत्य है ही, आप बस उसे हमें दिखा दीजिए कि कैसे सत्य है ना, कुछ तर्क देकर आप दर्शाइए कि ये सत्य है। तो इस तो ये एक सौ छियानवे आया, हम इसको तीन से डिवाइड कर दिए ताकि ये तीन के रूप में लिखा सके, क्योंकि वो तीन से कह रहा था दिखाने के लिए। तो एक सौ छियानवे बराबर हो गया। ये कैसे लिखाया, ए बराबर बी क्यू प्लस आर से। ए का काम याद करो ये करता है, बी ये हो गया, क्यू ये हो गया, आर ये हो गया। तो वो बोला तीन एम प्लस एक के रूप का, <coughs> ये तीन एम प्लस एक का रूप है, तीन की तीन और एम की जगह क्या आया पैंसठ। एम क्या है, कोई भी पूर्णांक, एम क्या है, कोई भी पूर्णांक है। देखो किसी पूर्णांक एम के लिए, तो एम कोई भी पूर्णांक है, तो एम का काम यहाँ क्या कर रहा है पैंसठ। एक सौ छियानवे के लिए एम का काम कौन कर रहा है पैंसठ प्लस एक, तो चौदह एक धनात्मक संख्या था, उसका जब हम वर्ग किए जो कि एक सौ छियानवे आया और एक सौ छियानवे बिल्कुल क्या है तीन एम प्लस एक के रूप का है। कोई भी आप उठाइएगा या तो तीन एम के रूप का होगा या तीन एम प्लस एक का रूप का वो होगा। खैर इसको हम कैसे बनाएंगे तो याद कीजिए, जिसको वो दर्शाने के लिए बोलता है, यहाँ बात कर रहा है धनात्मक पूर्णांक का, तो हम क्या करेंगे धनात्मक पूर्णांक को ए मान लेंगे। ठीक है, माना कि धनात्मक, धनात्मक ए भाई साहब ये चलो नया, ठीक है, धनात्मक पूर्णांक बराबर ए, हम ये माने, तथा तथा बी किसको मानेंगे, जिस रूप में वो लाने के लिए कहता है उसको हम बी मान लिया करते हैं, यानी तीन मान लेंगे। ये हम बार बार आपको समझा रहे हैं। तो ये हो गया तीन, ए हो गया धनात्मक पूर्णांक, बी हो गया तीन। जैसे बी तीन हुआ, आर का संभावित मान हम लिख देंगे, आर का आर का संभावित मान क्या क्या हो सकता है? आर का संभावित मान, चूंकि बी तीन है तो आर का संभावित मान याद कीजिए जीरो एक और दो हो सकता है, जीरो एक और दो हो जाएगा। हम बार बार ये आपको समझा रहे हैं। तो अब ए मेरा क्या होगा, देखिए भाई, देखिए भाई, ए क्या है, धनात्मक पूर्णांक है, और धनात्मक पूर्णांक अनगिनत है, कुछ कोई भी धनात्मक पूर्णांक आ सकता है, ठीक है। तो चूंकि भाग उसको हम तीन से ही देंगे, अभी एक सौ छियानवे काम करके भी दिखाया जो चौदह का वर्ग था, तीन से ही भाग देना है क्योंकि वो तीन एम के रूप में दिखाना है या तीन एम प्लस एक के रूप में देना। अगर पांच के रूप में दिखाने बोलता पांच एम जी, किसी भी सवाल में वहां तर्क कुछ और हो सकता है, यहाँ वर्ग है तो फिर पांच नहीं देगा। तो अगर पांच के रूप में दिखाने बोलता पांच एम तो वहां हम बी को पांच मान लेते हैं। तो तीन से भाग करना है, तो जब भी हम तीन से भाग करेंगे ए कुछ भी हो सकता है, ए कुछ भी हो सकता है, कोई भी संख्या आप उठा लीजिए, अगर तीन से भाग देने जाइएगा तो शेषफल जीरो एक दो में से ही कुछ एक बचेगा। शेषफल तो बचेगा एक को, लेकिन कोई जीरो एक दो में से कुछ बच सकता है। बात को समझिएगा। तो ए बराबर क्या हो सकता है, ए बराबर तो चलो पहले बी क्यू प्लस आर होता है, चलिए अच्छा बात है, लेकिन ये तो चलो एक तरह से मेरा फॉर्मूला हो गया, एक तरह से मेरा फॉर्मूला हो गया, लेकिन लेकिन ए तो चलिए इस क्वेश्चन में ए तो मेरा ए ही है, ए की जगह ए ही लिखना जो कि धनात्मक पूर्णांक का काम कर रहा है। बी मेरा देखो तीन हो गया तो हम बी की जगह तीन लिखेंगे, क्यू को क्यू ही रहने देते हैं जहां क्यू कोई पूर्णांक हो जाएगा, ठीक है, या भागफल हो जाएगा। और आर का काम कौन कर रहा है, ये इसमें से कोई एक होगा, हमको क्या पता कि ए क्या है, ए तो डिपेंड करता है आर पे, आर तीनों में से कुछ एक हो सकता है, तो हम बोल सकते हैं जीरो। कब ये होगा ए, जब मेरा शेषफल जीरो बचेगा। हो सकता है कि शेषफल एक बचे तो उस केस में ए ये हो जाएगा, हो सकता है कि मेरा शेषफल ये बचे तब मेरा ए ऐसा हो जाएगा, दो बच जाएगा। तो हालांकि हम लिख देंगे कि ए बराबर तीन क्यू जहां आर बराबर जीरो है, तीन क्यू प्लस एक जहां आर बराबर एक है, और तीन क्यू प्लस दो जहां आर बराबर दो है, क्योंकि आर कुछ भी एक हो सकता है, हमको नहीं पता है आर क्या बचेगा, क्योंकि ए पे डिपेंड करेगा ना, ए एक्चुअल में है क्या ये तो पता नहीं है, इसलिए हम तीनों को लेकर चलेंगे, तीनों को लेकर <clears throat> हम चल रहे हैं। एक सेकेंड, अब आगे देखते हैं वो क्या बोला, जो मेरा धनात्मक पूर्णांक है उसका वर्ग करना है, वर्ग होना चाहिए इस रूप में। धनात्मक पूर्णांक मेरा क्या है, ये, ये और ये अभी, हाँ कि ना, तो उसका हम वर्ग कर देंगे। तो तीन क्यू का जब हम वर्ग करेंगे, क्योंकि वो धनात्मक पूर्णांक का वर्ग करने कह रहा है और धनात्मक पूर्णांक मेरा ए है और ए का ये तीन मान आया है, तो हम इसका वर्ग कर रहे हैं। तो तीन क्यू का वर्ग कीजिएगा तो ये हो जाएगा नौ क्यू का स्क्वायर। होल स्क्वायर का एक हम वीडियो अपलोड किए हैं, उसका कहिएगा तो लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं, आप वहां से जाकर सीख सकते हैं अगर ये आपको नहीं आता है तो। अब हम क्या बोलेंगे, अब हम क्या बोलेंगे, वो तीन एम का रूप बोला तो हम क्या करेंगे, नौ से तीन बाहर निकाल लेंगे, कॉमन ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं। अब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन क्यू का स्क्वायर। ध्यान से देखिए, क्या हम नौ क्यू स्क्वायर को तीन गुने तीन क्यू स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, यही बात लिख दी। अब हम क्या बोलेंगे, अब हम क्या बोलेंगे, अब हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कि तीन तो ये है, ये है, इसको अब हम m बोल देंगे, इसको हम m बोल देंगे और बोलेंगे जहां, जहां m बराबर क्या है, तीन क्यू का स्क्वायर। क्यों ऐसा कर दिए? क्योंकि आप बोले थे कि भाई किसी पूर्णांक m के लिए तीन m का रूप हो, यानी तीन m में m क्या है, कोई भी पूर्णांक हो सकता है। तो मेरे भाई तीन क्यू स्क्वायर भी तो पूर्णांक हो सकता, कुछ भी हो सकता है ना, तो m की जगह तीन क्यू स्क्वायर आ गया। यानी कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक का हम वर्ग करेंगे तो तीन एम का रूप आएगा या तीन एम प्लस एक का रूप आएगा, अगर तीन एम का रूप नहीं आया तो। एक इसको उठा लीजिए, इसका भी हम वर्ग कर देते हैं। तो जब हम तीन क्यू प्लस एक का वर्ग करेंगे यानी a plus b का होल स्क्वायर करेंगे, और a plus b का होल स्क्वायर का भी वीडियो हम उसी डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे, अगर आपको करने <coughs> नहीं आता है होल स्क्वायर तो वहां से आप सीख सकते हैं। तीन क्यू का स्क्वायर होता है, ठीक है, प्लस दो गुने तीन क्यू गुने एक यानी टू ए बी हुआ, और फिर बी का स्क्वायर हो गया, और बी का क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। ठीक है, इधर मिटा देते हैं, इधर मिटा देते हैं और इसी बात को थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं, आगे बढ़ा देते हैं। ठीक है, देखिए तो इसका जब वर्ग कीजिएगा तो हो जाएगा नौ क्यू का स्क्वायर। फिर देखिए ध्यान से, ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, तीन दूना छह क्यू और प्लस एक। देखिए तीन एम का रूप तो हम दिखा दिए, अब तीन एम प्लस एक दिखाना है तो क्यों ना, क्यों ना हम यहां से तीन बाहर निकाल दें, सिर्फ तीन बाहर करेंगे क्योंकि हमको तीन दिखाना था। तो तीन जब बाहर कर दीजिएगा तो यहाँ तीन क्यू का स्क्वायर बचेगा, ये कॉमन लेना है। ठीक है, अगर कॉमन लेने नहीं आता तो उसका वीडियो हम बहुत जल्द अपलोड करने वाले हैं पूरा गुणनखंड का, क्योंकि गुणनखंड में ही कॉमन आता है, जो कि दूसरा और चौथा चैप्टर क्लास टेंथ में है, वहाँ बहुत काम देने वाला है, इसलिए हम गुणनखंड का वीडियो डालेंगे। हालांकि एट नाइन से ही वो पढ़ना है तो आपको आना चाहिए इतना बेसिक सा कॉमन लेना। तो तीन बस कॉमन लिए हैं बउआ, और ये एक ऐसी रह गया। ध्यान से देखिए, ये तीन तो आइए गया, क्या, क्या हम इसको m बोल दें, m बोल दें और प्लस एक की प्लस एक, और हम क्या बोल देंगे, जहां, जहां m बराबर क्या, जहां m बराबर तीन क्यू स्क्वायर प्लस दो क्यू। भाई m कुछ भी हो सकता है, तो तीन क्यू स्क्वायर प्लस दो क्यू भी हो सकता है। भाई क्यू तो पहले से पूर्णांक है, अब इसीलिए हम आपको एक सौ छियानवे दिखाए कि भाई एक सौ छियानवे देखो तीन एम प्लस एक के रूप में आया कि नहीं। कोई भी धनात्मक पूर्णांक उठाइए, उसका वर्ग कीजिए, वो तीन एम या तीन एम प्लस एक का रूप का होगा ही होगा। उसे चूंकि यहाँ संख्या ना देकर वो एम बोल दिया, एम कुछ भी हो सकता था। याद करो एक सौ छियानवे जो है किसका रूप हुआ, तीन गुने पैंसठ प्लस एक आया था। तो एम का काम कौन कर रहा था, एम का काम पैंसठ कर रहा था।
समझे कि नहीं समझे एक सौ छियानवे के लिए, क्योंकि यहाँ ए क्लियर है कि भाई ए एक सौ छियानवे ही है, यहाँ ए क्लियर मेरा नहीं था, यहाँ ए का तीन मान आया था, एक तीन क्यू आया, एक तीन क्यू प्लस एक आया और एक तीन क्यू प्लस दो आया, इसलिए ये लफड़ा हो रहा है। समझे कि नहीं समझे? तो एम यहाँ प्रॉपर पैंसठ आ गया, क्यों? क्योंकि प्रॉपर एक सौ छियानवे ए भी था, यहाँ ए भी मेरा क्लियर नहीं था, ए यहाँ क्या था, कोई भी धनात्मक पूर्णांक था, इसलिए थोड़ा सा इधर ऐसा हुआ। अच्छा, और इसका हम वर्ग नहीं करेंगे, ए के अंदर तो ये आया था, इसका वर्ग नहीं करेंगे क्योंकि तीन एम और तीन एम प्लस एक का रूप बोला जो कि आ चुका है। समझे कि नहीं समझे? तो इस <coughs> इस तरह से यह सवाल खत्म हो गया। ये दिखा दीजिएगा तीन एम प्लस एक जहां एम बराबर तीन क्यू स्क्वायर प्लस दो क्यू है, और फिर सबसे नीचे हम क्या लिख देंगे कि अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए तीन एम या तीन एम प्लस एक के रूप का होता है। ठीक है, मेरा मुख्य उद्देश्य क्या है कि आपको <clears throat> सब सवाल समझ में आए। ठीक है, एग्जाम में कैसे बनेगा उसका प्रॉपर तैयारी हम लोग अक्टूबर से करेंगे, अभी सीखने पे ध्यान दीजिए। और मेरा ऐसा मानना है कि हर बच्चा जो ये वीडियो देख रहा होगा कहीं ना कहीं कोई ना कोई ट्यूशन कोचिंग पढ़ ही रहा है, तो वहाँ से भी आपको सीखिए और कुछ हिंट हमसे लेके आप आगे बढ़ते जाइए। फिर भी आपको क्या चाहिए, किस तरह से समझना है, क्या समझना है, आप हमको ज़रूर बताइए ताकि हम आपको हिंट कर सकें और उसी अकॉर्डिंग आपको हम वीडियो प्रोवाइड करवा सकें। ठीक है, यहाँ भी सेम सवाल है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करना है। ये क्वेश्चन लास्ट है एक्सरसाइज एक दशमलव एक का, और हमें यह दर्शाना है कि धनात्मक पूर्णांक का जो घन होता है, घन का मतलब क्यूब, जैसे कि छह का घन क्या होता है, दो सौ सोलह होता है। कैसे आया? तो घन का मतलब होता है तीन बार गुना करना। घन का मतलब क्या होता है, तीन बार गुना करना। समझे कि नहीं समझे? <clears throat> अच्छा जी, समझे कि नहीं समझे? अब एक बात और देखिए, तो किसी भी धनात्मक पूर्णांक का जो घन होगा वो किसी पूर्णांक m के लिए नौ एम, नौ एम प्लस एक या नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है, ये हमसे पूछ रहा है। तो चलो ठीक है, इसको हम बनाएंगे ही बनाएंगे, लेकिन उससे पहले एक फॉर्मूला आपको सीखना पड़ेगा, ए प्लस बी का होल क्यूब। नाइन्थ में आप पढ़े हैं, लेकिन थोड़ा सा हम हिंट आपको दे देते हैं। ए प्लस होल क्यूब की जगह हम क्या लिखेंगे, A cube plus B cube, या बी को बाद में लिख देंगे, A cube plus A cube plus तीन ए स्क्वायर बी प्लस तीन ए बी का स्क्वायर प्लस बी का क्यूब। ए प्लस बी का होल क्यूब का ये फॉर्मूला होता है। ध्यान से समझिएगा आप जो हम बतलाना चाह रहे हैं। यहाँ ए था और बी था, प्लस का साइन तो था ही था, उसका क्यूब बोलने बोला तो ए था और बी था तो वो ए में और बी में डील किया। अगर मेरा देखिए ध्यान से एक्स वाई आ जाए, एक्स वाई आ जाए तो हम एक्स वाई में डील करेंगे और हम क्या लिखना शुरू कर देंगे। ध्यान से देखो, वो ए का क्यूब किया क्योंकि उसका पहले ए लिखा हुआ था, मेरा पहले एक्स लिखा हुआ है तो हम एक्स का क्यूब करेंगे, प्लस दिया प्लस देंगे। वो तीन ए स्क्वायर भी लिखा मतलब क्या, तीन तो हम भी देंगे, ए का स्क्वायर मतलब क्या, जो उसका पहले पद था, पहला पद जो लिखा हुआ था ए, उसका वो स्क्वायर किया, तो मेरा पहला पद इस सवाल में एक्स है तो हम एक्स का स्क्वायर करेंगे।
फिर वो क्या लिखा, बी लिखा, मतलब जो दूसरा पद था एज it is वो लिख दिया। तो मेरा दूसरा पद इस सवाल में क्या है, बाई, तो हम बाई को एज it is लिख देंगे। प्लस की प्लस, तीन एज it is, वो ए लिखा, ए का मतलब क्या, पहला पद लिखा, यहाँ पहला पद एक्स है तो हम एक्स लिख देंगे। इसी तरह से हम फॉर्मूला का यूज करते हैं। फिर वो बी का स्क्वायर किया, मतलब जो उसका दूसरा पद था उसका स्क्वायर किया, तो मेरा दूसरा पद क्या है, बाई, तो हम बाई का स्क्वायर कर देंगे। प्लस तो प्लस, फिर वो बी का <laughs> क्यूब किया, मतलब जो उसका दूसरा पद था उसका क्यूब किया। मेरा इस सवाल में मान के चलिए दूसरा पद क्या है, बाई, तो हम बाई का क्यूब करें। बात आ रहा है समझ में क्या? अब इसी की जगह अगर हम आपको दे दें तीन एम प्लस दो का क्यूब करने के लिए, ध्यान समझिए, तीन एम प्लस दो का क्यूब करने के लिए हम आपको दे दिए, तो इसी तर्ज पे हम चलेंगे। देखो ध्यान से, पहला, पहले ए था, ए का क्यूब हुआ, पहले एक्स था, एक्स का क्यूब हुआ, तो पहले मेरा क्या है तीन एम, तो हम तीन एम का क्यूब करेंगे, सिंपल। प्लस है तो प्लस, तीन है तो तीन, एक्स का स्क्वायर मतलब क्या, ए का स्क्वायर मतलब क्या, पहला पद का स्क्वायर, पहला पद मेरा क्या है तीन एम, तो हम क्या करेंगे तीन एम का स्क्वायर कर देंगे। फिर ध्यान से देखो वो बाई लिखा मतलब दूसरा पद लिखा, मेरा दूसरा पद दो है तो हम गुने दो लिख देंगे, गुने दो लिख देंगे। फिर प्लस है तो हम प्लस दे देंगे, तीन है तो तीन दे देंगे। एक्स का मतलब क्या, पहला पद, तो मेरा पहला पद इस सवाल में क्या है तीन एम, तो हम क्या करेंगे तीन एम दे देंगे। बाई का स्क्वायर मतलब क्या, दूसरा पद का स्क्वायर, तो मेरा दूसरा पद दो है तो हम दो का स्क्वायर कर देंगे, प्लस है प्लस दे देंगे, बाई का क्यूब है तो फिर मेरा बाई का मतलब दूसरा पद, तो हम दूसरा पद का क्यूब कर देंगे। इस तरह से ए प्लस बी का होल क्यूब काम करता है। इसको एक स्टेप आगे बढ़ाकर थोड़ा सा सोल्व कर देना पड़ेगा, तो इसको थोड़ा सा सोल्व कर देते हैं। तीन एम का क्यूब, एम का क्यूब का मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है तीन एम गुने तीन एम गुने तीन एम। क्यूब का मतलब ये होता है जिसमें क्यूब आया तीन बार गुना कीजिए तो क्या हो जाएगा, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस एम का क्यूब। इस क्यूब का यही मतलब हुआ। ठीक बात, थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं, ये हो जाएगा नौ वर्ग करना है मतलब दो बार गुना करना था, तीन एम गुने तीन एम तो नौ हो जाएगा, तीन तीन गुना होकर, और ये तीन गुना होकर सत्ताईस, सत्ताईस गुना चौवन, तो यहाँ लिखिएगा चौवन एम स्क्वायर। अगर समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। ये तो बेसिक है, आपको नाइन से आना चाहिए था। ये इतना सब गुना, एक सेकेंड मेरे भाई, ये पूरा गुना हो गया और ये पूरा गुना होकर आया इतना। इसको गुना कीजिए, देखिए चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, एम की एम, और ये हो गया आठ। इस तरह से होता है प्लस बी का होल क्यूब, ठीक है।
अब हम आते हैं इस सवाल पे, इसका जरूरत पड़ेगा इसलिए हम बता दिए, थोड़ा सा अगर दिक्कत है तो आप हमको बताइए, हम और आपको डिटेल में बताएंगे। तो हम क्या करेंगे, वो बात कर रहा है देखिए किसी धनात्मक पूर्णांक का घन का, तो हम ए को मान लेते हैं कि ए मेरा हुआ धनात्मक पूर्णांक है। ए को क्या मान लिए, धनात्मक पूर्णांक मान लिए, ए मेरा वो धनात्मक पूर्णांक हो गया। तथा बी किसको मान लेंगे, ध्यान से देखो, नौ एम बोल रहा है, नौ एम बोल रहा है, ठीक है, नौ एम बोल रहा है, तो क्या हम बी को नौ मान लें, बी को क्या मान लें, नौ मान लें। लेकिन बात को समझिएगा, लेकिन नौ मानने से क्या फायदा होगा, हमें नौ एम का रूप दिखाना है, नौ एम प्लस एक का रूप दिखाना है। जो मेरा धनात्मक होगा उसका घन इस रूप में होना चाहिए। तो मेरे भाई नौ का अगर हम घन करते हैं, नौ का अगर हम घन करते हैं तो बहुत बड़ा मान आएगा, नौ गुने नौ गुने नौ आएगा, जो कि सात सौ उनतीस हो जाता है, है ना। देखिए इक्यासी आता है ना स्क्वायर, इसका नौ कर दीजिए, सात सौ उनतीस आ जाएगा, तीन बार गुना करना है, नौ गुने नौ इक्यासी, इक्यासी गुने नौ सात सौ उनतीस, ठीक है। और इस सात सौ उनतीस से हमें करना क्या है, सात सौ उनतीस से हमें बस और बस बाहर करना है, कॉमन लेना है किसको, तो नौ को, क्योंकि नौ के रूप में वो लाने के लिए कह रहा है। तो हम क्यों इतना बड़ा मान लेंगे, हम इतना बड़ा मान क्यों लेंगे? देखिए अब ऐसा ऐसा करते हैं, हम आपको समझा ही देते हैं, ठीक है। देखो बी को हम नौ लिए तो आर का संभावित मान क्या हो जाएगा, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, थोड़ा बड़ा आ गया। तो ए का क्या क्या मान हो सकता है, ए का मान हो सकता है, क्योंकि बी क्यू प्लस आर होता है यूक्लिड विभाजन, तो ए का मान हो जाएगा, क्योंकि ए तो ए ही है इस सवाल में भी, बी मेरा नौ हो गया, क्यू तो क्यू ही रहेगा, क्यू क्या है, कोई भी पूर्णांक है जो कि भागफल का काम कर रहा है। आर अगर जीरो होगा तो नौ क्यू, आर अगर एक होगा तो नौ क्यू प्लस एक, नौ क्यू प्लस दो, ऐसे ऐसे करके हम कहाँ तक जाएंगे, नौ क्यू प्लस आठ तक जाएंगे। ध्यान समझने का प्रयास कीजिएगा, ध्यान समझने का प्रयास कीजिए। तो हम कहाँ तक चल गए, आठ तक चल गए। अब क्या करना है, धनात्मक पूर्णांक का घन को इस रूप में लाना है। धनात्मक पूर्णांक क्या है, ए है, और ए का मान क्या है, ये सारा संभावित मान है, तो हमें घन करना है। तो पहला है नौ क्यू, तो नौ क्यू का हम घन करेंगे। तो जब नौ क्यू का हम घन करेंगे तो ये आएगा नौ का क्यूब सात सौ उनतीस और क्यू का क्यूब। इससे बेसिकली हम क्या करेंगे, नौ बाहर निकालेंगे, जैसे स्क्वायर में किए थे अभी जस्ट इससे पिछला सवाल में। नौ बाहर निकालिएगा, अंदर में बचेगा इक्यासी क्यू का क्यूब, और हम बोल देंगे ये नौ है और ये सारा मेरा m है, जहां m बराबर बोल देंगे इक्यासी क्यू का क्यूब। भाई m कुछ भी हो सकता है, m कोई पूर्णांक है, m इक्यासी क्यू क्यूब भी हो सकता है। अच्छा एक बात बताइए, अगर m कुछ हो ही सकता है और नौ m ही उसे चाहिए, मतलब नौ चाहिए और साथ में m चाहिए और m कुछ भी हो सकता है जो कि यहाँ इक्यासी क्यू का क्यूब है, तो क्यों ना, तो क्यों ना हम इतना बड़ा ना मानकर, इतना बड़ा ना मानकर, ध्यान समझिएगा, इतना बड़ा ना मानकर हम, हम बी को तीन मान लें, बी को तीन मान लें, हो सकता है तीन से मेरा काम हो जाए, तीन से मेरा काम हो जाए, क्योंकि तीन का क्यूब करेंगे, नौ माने तो नौ का क्यूब करना पड़ा, तीन माने तो हमें तीन का क्यूब करना पड़ेगा, जो कि सत्ताईस आएगा, क्योंकि क्यूब का मतलब होता है तीन बार गुना करना, और इसी सत्ताईस से नौ तो बाहर हो ही सकता है, बचेगा क्या तीन, तो क्या दिक्कत है, कुछ भी बच सकता है, हमें बचाना बस बाहर नौ से मतलब था, एम बोल देंगे तीन को, हाँ कि ना, इसलिए हम यहाँ बी को तीन ही मानकर काम करेंगे। नौ से भी काम हो जाता लेकिन तीन से ही इसका हम काम करेंगे, तो बी बराबर तीन हो गया, तो आर का संभावित मान क्या होगा, जीरो, एक और दो, इसलिए ए का मान क्या आएगा, ए का मान आएगा तीन क्यू, तीन क्यू प्लस एक और तीन क्यू प्लस दो, और इससे मेरा काम हो जाएगा। ऐसे वहां आठ तक आया था मान, है ना, ए बराबर बी क्यू प्लस आर से ये मान आया, क्योंकि आर का तीन मान है। ए किस पे डिपेंड करता है, खुद सोचो ना, ए डिपेंड करता है बी क्यू प्लस आर पे, बी क्यू तो फिक्स है, बी क्यू फिक्स है यहाँ, लेकिन आर फिक्स नहीं, आर जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, इसलिए ए का तीन संभावित मान आ गया, ए का तीन संभावित मान आया। अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है घन, क्योंकि ये ए आया है मतलब धनात्मक पूर्णांक आया, उसके घन को उस रूप में दिखाना है, तो ए तीन क्यू है, इसका हम घन कर देंगे। तो जब इसका घन कीजिएगा तो आएगा सत्ताईस क्यू का क्यूब, और सत्ताईस क्यू का क्यूब का मतलब क्या हो गया, इससे नौ बाहर निकाल लेना, जिसे सात सौ उनतीस से हम निकाले थे, तो नौ बाहर निकालिएगा तो अंदर में बचेगा तीन क्यू का क्यूब, और इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा नौ एम, इसको हम क्या बोल दिए, एम बोल दिए, तो एम बराबर हो गया तीन क्यू का क्यूब, यहाँ एम बराबर हो गया इक्यासी क्यू का क्यूब। तो हम इतना बड़ा ना कर कर, इतना बड़ा ना कर कर क्या करेंगे, सीधा जो है तीन मानकर बना लेंगे, सिंपल। ये आ गया समझ में क्या। अब हमें घन करना है तीन क्यू प्लस एक का, तो तीन क्यू प्लस एक का हम क्या कर देंगे, घन कर देंगे। घन का मतलब क्या, ए प्लस बी का होल क्यूब, और ए प्लस बी का होल क्यूब देखिए हम अभी जस्ट पिछला स्लाइड में आपको सिखाए हैं, सिखाए हैं कि नहीं सिखाए हैं, यह देखिए। वही भाई साहब यहाँ नहीं सिखाए थे, माफी, इसी में सिखाए थे आपको, ठीक है, वो मिटा दिए थे हम। तो इसका जब हम घन करेंगे तो क्या आएगा, ए का क्यूब, याद करो क्या आएगा, ए का क्यूब प्लस, याद कर लो ना, हम कहाँ लिख दें, इसको मिटा देते हैं, ठीक है, इसको क्या करते हैं, मिटा देते हैं, ठीक है। ए a plus b का होल क्यूब, पहले फॉर्मूला लिख देते हैं, ए का क्यूब प्लस तीन ए स्क्वायर बी प्लस तीन ए बी का स्क्वायर प्लस बी का क्यूब। ठीक बात क्या, ठीक बात क्या। तो ए का क्यूब किया वो, तो मेरा ए कौन है, तीन क्यू, तो हम तीन क्यू का क्यूब किए, प्लस तीन ए स्क्वायर बी, तो तीन ए का मतलब तीन क्यू का स्क्वायर गुने एक गुने एक प्लस प्लस तीन ए बी का स्क्वायर, तो तीन ए और बी का स्क्वायर का मतलब एक का स्क्वायर प्लस, आ रहा है समझ में क्या, बी का क्यूब, बी का क्यूब मतलब एक का क्यूब। इसको जब तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो ध्यान से, सत्ताईस क्यू का क्यूब, तीन तिया नौ, नौ तिया <coughs> सत्ताईस क्यू का स्क्वायर, तीन तिया नौ क्यू प्लस एक। हमें इतना करके क्या करना है, इतना करके हमें बस नौ एम प्लस एक दिखाना है, यानी नौ बाहर निकाल देना है और एम कुछ भी हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक अगर प्रेम से देखिएगा तो इससे नौ बाहर हो जाएगा। देखिए कॉमन लेना है तो, तो कॉमन और इससे बड़ा हो जाएगा, लेकिन हमको बस नौ क्यू भी हो जाएगा इतना दूर में कॉमन, ठीक है, लेकिन हमको सिर्फ नौ से काम है, बाकी जो बच जाएगा उसको एम बोल देंगे। तो हम सिर्फ नौ कॉमन लेंगे, तो नौ जब बाहर निकालेंगे तो इसमें बचेगा तीन क्यू का स्क्वायर, इसमें बचेगा तीन क्यू का स्क्वायर, क्यू है यहाँ, यहाँ स्क्वायर बचा और यहाँ बच गया मेरे भाई सिर्फ क्यू, और ये प्लस एक की प्लस एक। और अब हम क्या बोल देंगे, नौ एम, इसको सबको क्या बोल दिए, एम प्लस एक, और इधर यहाँ लिख देंगे जहां जहां एम बराबर क्या हो गया, तीन क्यू का क्यूब प्लस तीन क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू हो गया। तो किसी भी धनात्मक का घन नौ एम के रूप का होगा, या देखो नौ एम प्लस एक का रूप का होगा, या नौ एम प्लस आठ का रूप का होगा। तो भाई एक ए बराबर मेरा याद करो तीन क्यू प्लस दो भी तो आया था, इसका हमें फिर घन कर देना है। जब इसका हम घन कर देंगे, जब इसका हम घन कर देंगे, ठीक है, तो वही घन जो है नौ एम प्लस आठ का रूप हो जाएगा। इसका कहिएगा तो हम घन कर देते हैं। ए का क्यूब, ध्यान से देखो, ए का क्यूब, फिर तीन ए स्क्वायर, तो तीन ए का स्क्वायर गुने बी प्लस तीन ए यानी कि तीन क्यू गुने बी का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर, ठीक है। होल क्यूब का एक स्पेशल वीडियो हम आपको दे देंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप सीख लीजिएगा, स्क्वायर और क्यूब दोनों का हम दे देंगे, ठीक है। तो तीन गुने तीन क्यू गुने दो का स्क्वायर प्लस बी का क्यूब अर्थात दूसरा अक्षर का क्यूब अर्थात दो का।
देखो ध्यान से, इसको क्या लिखिएगा आप, इसको क्या लिखिएगा, सत्ताईस क्यू का क्यूब, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस दूना चौवन, यानी कि चौवन क्यू का स्क्वायर, ठीक है, चार तिया बारह तिया छत्तीस क्यू प्लस आठ। इससे हम क्या कर सकते हैं, इससे हम नौ कॉमन ले सकते हैं। ध्यान से देखिए, यहाँ से यहाँ तक से आप नौ कॉमन ले लीजिएगा, जैसे नौ कॉमन लीजिएगा इसमें बच जाएगा तीन क्यू का क्यूब और इससे बच जाएगा नौ बाहर निकाल दीजिएगा, नौ ही ना बाहर निकालना है जी, तो यहाँ छः बच जाएगा क्यू का स्क्वायर और चार क्यू प्लस आठ, जहाँ हम क्या बोल देंगे इसको यहाँ से यहाँ तक को एम बोल देंगे, तो ये हो जाएगा नौ एम प्लस आठ का रूप हो जाएगा, जहाँ एम का काम ये पूरा कर रहा है, ठीक है। और अंतिम में क्या बोल देंगे, अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का घन किसी m के लिए नौ एम, किसी पूर्णांक m के लिए नौ एम, नौ एम प्लस एक या नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है। समझे कि नहीं समझे? इस तरह से जो है हमारा एक्सरसाइज एक दशमलव एक एनसीईआरटी बुक से समाप्त हुआ। आपको कहीं भी दिक्कत लगता है तो आप हमको जरूर बताइए। और देखिए इतना बड़ा इंग्लिश में क्या लिखा हुआ है, बहुत बहुत।